नमस्कार साथियों, मैं वैभव आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel exam drishti पर। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। गुड इवनिंग सभी को। जल्दी से सभी लोग आए हो तो पहला कार्य आपको क्या करना है, जो मैं कहता हूं आपको पता होना चाहिए, शेयर और लाइक दोनों, और जो लोग अभी सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को वो सब्सक्राइब कर लो। आज जो टॉपिक हम लोग कर रहे थे उसी को कंटिन्यू करेंगे। मुगल काल चल रहा था जिसमें अकबर को मैंने आपको समझा दिया था, पूरा बता दिया था। अकबर के बाद जो हमारा नेक्स्ट कहा जाता है टॉपिक आएगा वो कौन सा आएगा, वो आ जाएगा हमारा जहांगीर। जो जहांगीर उसका बेटा है जिसको सलीम कहा गया, शेखू बाबा, अकेला पुत्र था तो बिगड़ा हुआ था, है ना, पता होना चाहिए कि अकेले वाले कितने बिगड़े होते हैं। तो उन्हीं सब चीजों को हम लोग आज जानेंगे, समझेंगे। लेकिन जितने भी बच्चे हैं उनके लिए एक बहुत अच्छा सुनहरा अवसर लाया गया है कि YouTube की क्लासेस के साथ साथ कुछ बच्चे अभी डिमांड कर रहे थे, बहुत से लगातार जितने भी रहते हो ना लाइव, वो कहते हैं कि नहीं सर पेड भी एक बैच दे दो, पेड दे दो, पेड बैच हमें चाहिए है। तो उनका भी कुछ ध्यान रखा गया है, बहुत दिनों से इंक्वायरी चल रही थी। तो एक UPPCS के लिए बैच लाया गया है, वो आपका बैच कहलाता है दिशा बैच। क्या कहलाता है? दिशा बैच है आपका लाया गया है। इस दिशा बैच की जो सबसे अच्छी बात क्या की गई है कि इसमें UPPCS PRELIMS की अगर बात करें, किसकी बात करते हैं? UPPCS PRELIMS की बात करते हैं, तो प्रीलिम्स का पूरा का पूरा कोर्स मिलेगा, साथ में पीडीएफ रहेंगी और लाइव क्लासेज रहेंगी। क्या रहेगा? लाइव क्लासेज रहेंगी। अब यहां पर फायदा आपको क्या होने वाला है इन सब चीजों के साथ, इस दिशा बैच के साथ 2023 को टारगेट किया गया है। किसको टारगेट किया गया है? 2023 को इसको टारगेट किया गया है, है ना, 2023 को टारगेट किया गया है। पहली चीज, अगर आप ये बैच लेते हो, ठीक है, तो बैच लेने में सबसे पहले तो आपको जो टेस्ट सीरीज है, जो टेस्ट सीरीज है वो फ्री में मिल जाएगी। ये चीजें फ्री में मिलने वाली हैं, टेस्ट सीरीज फ्री मिलेगी। करंट अफेयर्स का जो पेड कोर्स है, करंट अफेयर्स की जब हम लोग बात करते हैं तो करंट अफेयर्स का जो पेड बैच है वो भी आपको क्या होगा, फ्री मिल जाएगा, प्लस टेस्ट सीरीज का पूरा का पूरा सॉल्यूशन आपको मिलेगा। तीसरा, सी सेट की जो कोर्स है आपका पेड वाला, वो पूरी क्लासेस फ्री रहेंगी। ये तीन चीजें आपको इस बैच के साथ फ्री मिलेंगी। पहला टेस्ट सीरीज और उसका सॉल्यूशन, दूसरा करंट अफेयर्स की पेड बैच फ्री मिल जाएगा साथ में साथ में सी सेट का भी जो बैच है वो भी आपको फ्री मिल जाएगा, ठीक है। और सिर्फ एक बैच के बदले प्रीलिम्स का पूरा कंबाइंड बैच बनाया गया है जिसको कहा गया है दिशा बैच, जो UPPCS PRELIM 2023 को टारगेट करने वाला है। अगर आप लोग चाहते हो इससे इनरोल होना तो आप लोग क्या करो, पहले exam drishti App को डाउनलोड करो और वहां से जाकर इनरोल कर सकते हो, है ना। या फिर अगर कोई भी मेंटरशिप प्रोग्राम भी इसमें चलाया जाएगा कि कई बच्चे कहते हैं कि सर कैसे तैयारी करें, क्या करें, हमें समझ नहीं आ रहा है, किस सब्जेक्ट पे कितना टाइम दें, कैसे मैनेजमेंट करें, कम समय है, तो उसमें आप सीधे सीधे कॉल करो। नंबर दिया हुआ है seven zero triple one two seven double two six. सभी टीचर्स से आप डायरेक्ट बात कर सकते हो बिना किसी हिचकिचाहट के, ठीक है। तो एक कंप्लीट पैकेज लाया गया है, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो अभी इनरोल करा दो। बेटा अभी इसका कोई प्राइस का फाइनल नहीं किया गया है, ठीक है, लेकिन इनरोल अगर आप अपने आप को करना है तो आप यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है, अपने आप को इनरोल यहाँ पर कर सकते हो। क्लियर है? अब आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट की यहाँ पर हम लोग टॉपिक से रिलेटेड बात करेंगे। तो पहले तो ये बताओ कि सभी लोगों की तैयारी चल कैसी रही है, जितने भी बच्चे हो, कैसी तैयारी चल रही है आप लोगों की? कोई दिक्कत किसी तरीके की आ रही है सब्जेक्ट को लेकर कुछ भी बताओ पहले तो। अच्छा, हम लोगों का अभी जो पेड कोर्सेज चल रहे हैं उसमें सबसे अच्छी खास बात पता क्या है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं ना उसमें से मोस्टली सिलेक्टेड हैं, मोस्टली सिलेक्टेड हैं जो पीसीएस सब बनना चाह रहे हैं। बेस्ट। और कोई बताएगा कुछ? थोड़ा सा क्लास को शेयर एयर किया करो सोशल मीडिया पे, ऐसे मजा नहीं आता है ना। प्रज्ञा जी ओके, ठीक है। तो आज एक ऐसी शख्सियत ठीक ही चल रही है, दिलीप, मतलब ठीक ही चल रही है का क्या होता है भाई, अच्छी क्यों नहीं चल रही है? दीपेन प्राइस पता चल जाएगा, अभी रिवील नहीं है, केवल ये है कि बैच आ रहा है, ठीक है, ये क्लियर हो गया है। क्योंकि होता क्या है कि बैच मान लो मान लो बाकी जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं उसकी तरह नहीं कर पाते हैं हम लोग कि नहीं बस आए और बोल दिया आज से ये बैच लॉन्च। एक बैच को लॉन्च करने के लिए बहुत मेहनत लगती है और प्रिपरेशन करनी पड़ती है, ऐसे नहीं लॉन्चिंग हो जाती है कि बस लॉन्च किया है ना और आप लोग आ गए, होने लगा सब। नहीं, ऐसा नहीं है, बहुत सी चीज़ें हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं सीधे सीधे नेक्स्ट अपने टॉपिक की।
वो आता है जहांगीर। कौन आता है? जहांगीर। जहांगीर से शुरुआत करते हैं, बहुत अच्छा है, मजा आने वाला है जहांगीर को लेकर, बहुत अच्छा शासक रहा है अपने समय में जहांगीर। सॉरी, जहांगीर शासन सत्ता में कब आएगा? जब 1605 में अकबर की मृत्यु होगी और 1627 तक ये शासन सत्ता में रहता है। शेख, बचपन का नाम इसका क्या है? सर ऐप कैसे बता सकते हैं? प्ले स्टोर पे जाओगे और प्ले स्टोर पे जाने पर वहां से ऐप खरीद सकते हो, है ना। सर टाइम कम निकाल पा रहा हूं। जब देखो ऐसा है ना, आप लोग टाइम कम निकाल पा रहे हो, टाइम मैनेजमेंट आपको करना पड़ेगा। अगर कुछ पाना है तो कुछ करना तो पड़ेगा ही, चाहे आप अपनी नींद कम करो, ठीक है, या जो फालतू के काम कर रहे हो उनको स्मार्ट तरीके से निपटा लो, है ना। तो समझ लो क्या है, मैं टाइम मैनेजमेंट तो आपको अपने आप करना पड़ेगा, ये तय है। बहुत से स्टूडेंट्स हैं पेड वाले हमारे यहाँ है, जॉब में है, आर्मी में, कोई किसी में पुलिस में है, कोई किसी में है, टीचर है, वो सब निकाल रहे हैं ना, फैमिली वाले हैं, तो वैसे ही आपको भी करना पड़ेगा। खैर अब आते हैं नेक्स्ट। हाँ दिलीप जी, अगर गवर्नमेंट जॉब में बहुत से लोग हैं हमारे यहाँ, पेड बैच में हैं अभी बहुत से इसमें बच्चे जो ऑनलाइन आते हैं ना, तो वो भी पेड में रहते हैं, अभी भी हैं। देखो उमाशंकर जो है वो भी हमारे पेड के हैं, और भी कई लोग हैं यहाँ पर, तो कई बच्चे हैं। अब यहाँ पर चलो खैर आते हैं नेक्स्ट। अभी सबको देखो कमेंट बॉक्स में ऑफिशियल आपके जो हमारा चैनल है उससे अभी कमेंट सब आ जाएंगे कि कौन कौन से बैचेस आ रहे हैं, उसकी टेंशन ना लो। आप लोग बस अच्छे से क्या करो, पढ़ते रहो। और यूट्यूब पे जो बैच चल रहा है उससे पेड वालों को तो डबल फायदा रहता है, वो उधर पढ़ लेते हैं, अब इधर आके रिवीजन मार रहे हैं, ठीक है, ये सबसे आगे रहेंगे प्रीलिम्स में भी और मेंस में भी। और आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर भी है, वहां से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सोरा दीप और पढ़ा, बस रुको, आ गए यहीं पर। जहांगीर के बचपन का नाम हम लोग जानेंगे, वो क्या है? सलीम है। और कहा जाता था इसका जो जन्म हुआ है वो कहाँ हुआ है? वो हुआ है शेख सलीम चिश्ती की खानकाह में। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता से, इसको अकबर जो है शेखू बाबा भी कहता था प्यार से, और सलीम भी इसका नाम रखा गया है। दूसरा क्या हुआ कि जब जहांगीर की हम लोग बात करते हैं, जहांगीर के विवाह को लेकर बात आती है, बहुत बार क्वेश्चन वहां से पूछे गए हैं कि जहांगीर ने दो विवाह किए हैं। जहांगीर ने दो विवाह किए हैं, एक किया है मानवाई से, किससे? मानवाई। ये जो मानवाई है ये मान सिंह की बहन है, मान सिंह की बहन। समझ गए होगे, अकबर के नवरत्नों में से एक है, ठीक है। तो मान सिंह की जो बहन है उनसे, मानवाई, उनसे विवाह किया है किसने? जहांगीर ने। दूसरा यहाँ पर विवाह जो इसके द्वारा किया गया है वो क्या हुआ था? वो भी किया है मारवाड़ के जो शासक हैं उदय सिंह, मारवाड़ के शासक हैं उदय सिंह हैं, उनकी पुत्री है जगत गोसाई, ठीक है। उनकी पुत्री कौन है? जगत गोसाई। इन दोनों से क्या किया है? विवाह किया है। मानवाई से उत्पन्न जो पुत्र है वो है खुसरो। वो कौन था? खुसरो था। और जगत गोसाई से जो उत्पन्न पुत्र है वो कौन होगा? खुर्रम। कौन है? खुर्रम, जो आगे चलकर किस नाम से आएगा? शाहजहां के नाम से, खुर्रम है। अब हुआ क्या कि जब इसका शासन प्रशासन शुरू होता था तो बहुत ही ज्यादा भोग विलासी शासक है, और इस टाइप का शासक है कि आपको ध्यान होगा कि कहीं का एक हेड है, ठीक है, नाम नहीं लूंगा, किसी राज्य का, सेम ऐसा ही था। वो क्या करता है, जिस तरीके से जहांगीर क्या करता था, दिन भर एकदम पिए पड़ा रहता था, बिल्कुल गजब तरीके से, बहुत ज्यादा अय्याश शासक है और भोग विलासी है। और इसी की भोग विलासता और अधिक शराब पीने के कारण क्या हुआ कि इसकी जो पहली पत्नी है मानवाई, इसने अपनी आत्महत्या कर ली थी। कहा जाता था इसने क्या किया, आत्महत्या कर ली है इससे परेशान होकर। और जब इसने आत्महत्या कर ली तो आत्महत्या करने के बाद इसका मकबरा बनाया गया है प्रयागराज में। इसका मकबरा कहाँ बनाया गया है? वो बनाया गया है प्रयागराज में। दूसरा क्या हुआ कि जो खुसरो है ये भी जब बड़ा होता है तो अपने पिता के क्रियाकलाप से बहुत ज्यादा प्रभावित हो, मतलब बहुत गुस्सा रहता है, नाराज रहता है। और आगे चलकर आप देखोगे खुसरो विद्रोह करेगा, और खुसरो जब विद्रोह करेगा जहांगीर के खिलाफ में, तो खुसरो के विद्रोह के कारण, खुसरो के विद्रोह के कारण खुसरो को क्या होगा, मृत्युदंड की सजा भी मिलेगी। और इसका भी मकबरा कहाँ बनाया गया? प्रयागराज में, इसी की मां के मकबरे के पास में। जो लोग प्रयागराज हो गए और प्रयागराज गए होगे तो खुसरो बाग है स्टेशन में, जो प्रयागराज स्टेशन है, जो मेन प्रयागराज जंक्शन है, उसके एक नंबर प्लेटफॉर्म के जस्ट सामने खुसरो बाग बना हुआ है।
ठीक है, तो अब यहाँ पर बात करते हैं कि जो दूसरा विवाह हुआ है वो है मारवाड़ के शासक उदय सिंह की पुत्री, ठीक है, जगत गोसाई, उनसे विवाह हुआ। लेकिन पहले जो विवाह हुआ है वो किससे हुआ? मानवाई से हुआ था। मानवाई को शाह बेगम की उपाधि भी इसके द्वारा दी गई थी। कई बार पूछा जाता है कि किसको दी गई थी, तो शाह बेगम की उपाधि वो दी गई है मानवाई को। इसने शाह बेगम की उपाधि दी, लेकिन मानवाई ने इस आत्महत्या कर ली थी। कई बार क्वेश्चन यहां से आता है कि किस व्यक्ति ने, ठीक है, या किस पत्नी ने इसके आत्महत्या की थी, तो वो कौन है? मानवाई है। अब क्या हुआ कि इसके समय में सिर्फ एक अभियान होगा जो सबसे फेमस रहा, जिसको अकबर भी पूरा नहीं कर पाया, वो था 1605 में मेवाड़ का अभियान। किसका है? मेवाड़ का। क्योंकि मेवाड़ में जब महाराणा प्रताप की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद उनका पुत्र अमर सिंह शासन सत्ता में आता है। लेकिन अमर सिंह ने क्या किया, शासन सत्ता में आने के बाद भी मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं रखी। अमर सिंह ने क्या किया, निरंतर सेना लगभग 1605 से 1615 तक 10 साल लगातार सैनिक अभियान किए गए मेवाड़ के खिलाफ। सोचो कि किसी भी वर्तमान में किसी देश के खिलाफ 10 साल लगातार आप अभियान करो तो उस देश की हालत क्या होगी। और ये परिस्थितियां कहां बन रही हैं? ये बन रही है आपकी मेवाड़ को लेकर। 10 साल लगातार अभियान हुए, और जब 10 साल लगातार जब अभियान होते हैं तो इसी के द्वारा उत्पन्न पुत्र कौन सा है? वो है खुर्रम है। कौन है? सॉरी, खुर्रम बता रहे हैं। मेवाड़ जो अभियान हुए तो अंततः अमर सिंह के साथ क्या हुआ, एक संधि होती है। और अमर सिंह के साथ जब संधि हुई तो संधि में यह बात रखी गई कि जो अभियान के अंतर्गत अमर सिंह क्या करेंगे, मुगलों की स्वतंत्रता स्वीकार कर लेंगे, लेकिन मेवाड़ स्वतंत्र रहेगा। एक तरीके से स्वतंत्रता करी भी है और नहीं भी स्वीकार की है। तो 1605 का मेवाड़ अभियान इसका सबसे प्रमुख था। उसके अलावा कोई बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण शासन प्रशासन में इसका या अभियानों में देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा क्या हुआ कि जो जहांगीर है, ये एक कह सकते हो कि बहुत ज्यादा न्यायप्रिय था, न्यायप्रिय था। हुआ क्या कि जो शाहबुर्ज है, शाहबुर्ज है आगरा में ताजमहल के सामने जो नई एकदम बिल्डिंग दिखेगी वो शायद शाहबुर्ज, जहां से सरकारी घोषणाएं लगा होती थी, वहां पर इसके द्वारा न्याय की जंजीर लगवाई गई थी कि अगर कोई उस व्यक्ति जिसको न्याय चाहिए, तत्काल न्याय चाहिए, ठीक है, और अधिकारी नहीं सुन रहे हैं, नहीं सुन रहे हैं, तो क्या करे, वो जंजीर खींचता तो वो घंटा, उसमें घंटी लगी थी जो इसके सीधे दर हरम में जाती थी, जिसको मुगल हरम में जाती थी। मुगल हरम का, का मतलब है जो मेन महल होता था।
तो कई बार इतिहास में इसको न्यायप्रिय भी बताया गया है जहांगीर को। इसके अलावा आप देखोगे कि जहांगीर ने क्या किया, आगरा के किले में, ठीक है, शाहबुर्ज के मध्य इसको लगवाया था। दूसरा क्या किया कि पहला शासक होगा जो रक्षाबंधन का त्योहार बनाएगा। क्या करेगा? रक्षाबंधन का त्योहार मनाएगा। इसकी बेटा कथाएं तो बहुत हैं। रक्षाबंधन अपने पिता के खिलाफ विद्रोह कर गया था, अपने पिता के खिलाफ विद्रोह कर गया था, और अकबर ने इसको बंदी बना के जब अकबर के सामने इसको पेश किया गया तब भी ये विद्रोह किया था। ठीक है, तो हैं तो बहुत, लेकिन मेंस के टॉपिक हैं, यहां पर नहीं है, यहां पर प्रीलिम्स के हिसाब से देखेंगे। अब क्या हुआ कि जो न्याय की जंजीर इसके द्वारा लगवाई गई है, तो 1612 में सबसे पहला क्या होगा, रक्षाबंधन मनाने वाला पहला मुगल शासक कौन है, वो आपका हो जाएगा जहांगीर। तीसरा था कि इसने पुष्कर पर जिस समय अटैक किया तो पुष्कर में एक प्रतिमा, बारह प्रतिमा को नष्ट कराया, क्योंकि इसके बारे में कहा जाता था कि अवतारवाद में विश्वास नहीं रखता था। अरे भाई तुम अवतार विश्वास नहीं रखते हो, लेकिन दूसरे धर्मों को तो मानने दो। ये कहता था नहीं, अगर हम नहीं रखते रखोगे तुम भी नहीं। अवतारवाद में विश्वास रखने के ना रखने के कारण ये क्या करेगा कि बारह की जो प्रतिमा है पुष्कर में, उसको पूरी तरीके से नष्ट करवा देता था। इसके अलावा क्या हुआ कि जैसे अकबर जो था, अकबर के सिख गुरुओं से संबंध बहुत अच्छे हैं। अकबर के सिख गुरुओं से संबंध बहुत अच्छे हैं। चाहे गुरु अंगद की बात कर लो, गुरु रामदास की बात कर लो, बहुत सम्मानपूर्ण संबंध थे और अकबर उन सभी का सम्मान भी करता था। अकबर क्या करता था, उन सभी का सम्मान करता था। गुरु रामदास को 500 बीघा भूमि दी थी और एक तालाब अनुदान में दिया। जो अमृतसर आज बना हुआ है, गोल्डन टेम्पल है, वो इसी ने अनुदान में दिया है। 500 बीघा जमीन, वहीं पर पूरा अमृतसर शहर बसाया गया है। लेकिन जब बात आती जहांगीर की, तो सिखों के गुरु अर्जुन देव हैं। यहां से क्या हुआ, मुगलों और सिख गुरुओं के मध्य एक जो खाई तैयार होगी वो बढ़ती चली जाएगी। क्योंकि होता क्या है कि अर्जुन देव जो हैं, सिख गुरु अर्जुन देव, अर्जुन देव ने जिस समय खुसरो ने विद्रोह किया तो विद्रोह करने के बाद अर्जुन देव ने इनको शरण दे दी थी और इसी कारण इसने अर्जुन देव को मृत्युदंड दिया। और जब मृत्युदंड दिया तो जितने सिख लोग थे वो सिख विरोध में किसके आ गए, जहांगीर के। और ये विरोध और विद्रोह दोनों के बीच में लगातार बढ़ता चला जाएगा। अंततः जब अभी आप देखोगे औरंगजेब पढ़ाऊंगा तो औरंगजेब की जब मृत्यु होती है तो औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद कई बार कोशिश की गई कि इस खाई को बंद किया जाए, मतलब इस मतलब ये जो विरोध या विद्रोह चल रहा है इसको ना बढ़ाया जाए। तो उसको लेकर कोशिश जो की जाएगी वो होगी औरंगज़ेब के बाद, लेकिन वो कोशिश असफल रहेगी। और कैसे वो वहीं पर खैर डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि गुरु हरगोविंद गुरु अर्जुन देव को तो इसने मृत्युदंड दे दिया, दूसरा हरगोविंद सिंह जो दूसरे गुरु और गुरु हैं, ठीक है, उनको क्या किया था, दो वर्ष के कारावास की सजा दे दी गई, दो वर्ष के कारावास की सजा दे दी गई। बहुत से इसके समय में कई हिंदू ग्रंथों का फारसी में अनुवाद किया जाएगा। कहा जाता था कि जहांगीर जो है सबसे ज्यादा अगर किसी चीज में जो विश्वास रखता है वो है चित्रकला, क्योंकि इसके शासनकाल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा गया है। अकबर के शासनकाल को जो है साहित्य का स्वर्ण काल कहा गया है, और इसको किसका स्वर्ण काल कहा गया है, चित्रकला का स्वर्ण काल कहा गया है। चित्रकला का स्वर्ण काल ऐसे कहा गया है कि ये चित्रकला का खुद बहुत शौकीन है, और अगर एक चित्र कई अलग-अलग चित्रकारों ने बनाया है तो ये भाई साहब देख के बता देता था कि ये अंग इस चित्र का या ये जो पार्ट है इस चित्र का किस चित्रकार ने बनाया है। इतना ज्यादा चित्रकला का ज्ञानी है। दो प्रमुख रूप से चित्रकार इसके में होंगे, वो एक होंगे अबुल हसन। यहां से बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं कि कौन किसका चित्रकार फेमस है। अबुल हसन है, दूसरा है मंसूर है, दूसरा कौन सा है, मंसूर है। अब दोनों की उपाधियाँ की बात आती है, उपाधि कई बार पूछी जाए गई है, क्या कौन सी किसको उपाधि दी गई है और कौन किसके लिए फेमस है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो मंस, मंसूर है इसको नादिर उल अस्र की उपाधि दी गई। UPPCS ने बीच में बहुत पूछा था कि मंसूर को किसकी उपाधि दी गई है, तो वो दी गई है नादिर उल अस्र की, नादिर उल अश्र की उपाधि दी गई है। जबकि अबुल हसन है इसको नादिर उल जमा, नादिर उल जमा की उपाधि दी गई है। दो कहा जाता था, दो मतलब दोनों को अलग अलग उपाधियाँ, और UPPCS बहुत पूछता है यहाँ से, लगातार पूछेगा।
कि नादिरुल अस्र की उपाधि या नादिरुल जमा की उपाधि किसको दी गई है, ठीक है। अब क्या हुआ कि मंसूर जो था वो किसका चित्रकार है? जैसे दुर्लभ पशु की बात कर लो, दुर्लभ पशु की बात कर लो, या फिर यहाँ पर बात किसकी करते हैं, पक्षियों की बात कर लो, दुर्लभ पशु पक्षी, ठीक है, दुर्लभ पशु हैं, पक्षी का चित्र की बात अगर हम लोग कर लें तो इन सब का बनाने का काम किसका है? वो है मंसूर का। दो चित्र सबसे जो फेमस हैं जिसको यूपीपीसीएस लगातार पूछ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट हैं दोनों, ध्यान रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट। जो दो की अगर हम लोग बात करते हैं, एक तो बंगाल का पुष्प, जो कहते हैं, सॉरी, बंगाल के पुष्प का चित्र, दो सबसे फेमस है मंसूर के, ध्यान रखना, यहीं पर बता दे रहा हूं। साइबेरिया का सारस अगर पूछता है कौन सा सबसे फेमस था, तो साइबेरिया का जो सारस बनाया गया वो बनाया गया था इसके द्वारा। और दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण है वो कौन सा इसका होगा, वो आपका होगा बंगाल के पुष्प का चित्र, बंगाल के पुष्प का चित्र, पुष्प का चित्र। ये दो सबसे महत्वपूर्ण है और इनके बारे में लगातार क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं तो आप देखोगे जो अबुल हसन है, अबुल हसन ने क्या किया था कि जहांगीर का सिंहासन रोहण, सिंहासन रोहण जो हुआ था, ठीक है, जहांगीर का जो सिंहासन रोहण हुआ जिस समय इसको राजा बनाया गया है, उसका चित्र बनाया है, सिंहासन रोहण का चित्र बनाया है किसने? ये बनाया है अबुल हसन ने। अब अबुल हसन ने जब इसका चित्र बनाया है तो इसकी जो आत्मकथा है तुजुक बाबरी, कई बार क्वेश्चन यहां से देखो कहां जा रहा है, ये ध्यान रखना। बा जहांगीर की आत्मकथा है तुजुक बाबरी, बाबरी ये इसका मुख्य पृष्ठ है। तो क्वेश्चन दो तरीके से पूछेगा कि जहांगीर के राज्यारोहण का चित्र किसने बनाया था या तुजुक बाबरी के मुख्य पृष्ठ का चित्र किसने बनाया है। बहुत बार क्वेश्चन आया है और लगातार। तुजुक, सॉरी, तुजुक जहांगीरी, मुंह से निकल गया बाबरी, है ना, तुजुक जहांगीरी।
तुजुक जहांगीरी, तुजुक जहांगीरी का जो मुख्य पृष्ठ है वो किसने बनाया है? वो इसी ने बनाया है, इसकी आत्मकथा है। दोनों क्लियर हैं? ठीक है। इसी के शासनकाल में कैप्टन हॉकिंस आता है 1608 में। 1608 में कैप्टन हॉकिंस आएगा और हॉकिंस के बाद कौन आएगा? वो आपके आएंगे 1615 में कौन आ जाएगा? सॉरी टॉमस रो, ठीक है, टॉमस रो। इन सब की चर्चा करेंगे मॉडर्न history में, दोनों की। बेवकूफ हैं दोनों के दोनों, इनका नहीं करना है। अब आते हैं नेक्स्ट, इसी के शासनकाल में सूरदास जो है इसी के संरक्षण में सूरसागर की रचना करेंगे। ध्यान रखना, यहां से क्वेश्चन आता है कि जो सूरदास हैं, ठीक है, वो क्या करेंगे? सूरसागर की रचना करेंगे संरक्षण में। क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि सूरदास किसके समकालीन है, तो जहांगीर के, और जहांगीर के समकालीन में ही क्या होता है? सूरसागर की रचना होगी। अब आते हैं इसके असलियत पे, असली रूप दिखाते हैं। मैं पहला कह रहा था कि ये बहुत भोगविलासी शासक है, इसको समझना जरा। हुआ क्या कि एक महिला है मेहरू निशा, एक महिला है मेहरू निशा। ऐसे नहीं हिंदू धर्म में पर्दा प्रथा आई है, वो इन्हीं सब के कारण आई है। इन सब के कारण क्यों आती है? रीजन था कि इनको जब मन किया सुंदर महिला देखी, ले आओ विवाह करेंगे, मतलब कुछ नहीं, खाली बैठे रहते थे, है ना, तो विवाह करेंगे, ये सब नौटंकियां रहते हैं, करते रहते थे। इसे रोज प्यार नहीं होता था, ठीक है, ये कुछ और ही था इसका सिस्टम, क्या ही कहा जाए, खैर छोड़ो। मेहरू निशा की जब हम लोग बात करते हैं तो मेहरू निशा की जो कह सकते हो पति है, पति की बात कर लो और पुत्री, दोनों को देख लेते हैं। पहले इसको समझ लो, यहां पर कहानी समझना यहां पर बहुत अच्छे से, ठीक है। इसके माँ माँ कौन है, पिता कौन है और भाई कौन है, एक एक करके सबको जानते हैं। फिर देखो कितना मजा आने वाला है इस टॉपिक में आप लोगों को, क्योंकि आप जो सुनना चाहते हो वही मैं सुनाऊंगा आज, है ना। नूर जहां, अरे गजब, बहुत खुश हो रहे हो सबके सब। अब समझो, पति है अली कुली खां। पति कौन है? अली कुली खां।
अली कुली खां। पुत्री है लाडली बेगम। पुत्री कौन है? लाडली बेगम। माँ है असमत बेगम। माँ कौन है? असमत बेगम। और पिता है मिर्जा गियास बेग। मिर्जा गियास बेग, मिर्जा गियास बेग। और भाई है आसफ खां। भाई है आसफ खां। समझना इनको भाई थोड़ा सा। अरे रुक जाओ भाई, सबको बताएंगे, अभी पहले थोड़ा सा ठंड रखा करो, है ना। कुछ भी पूछते रहते हो, मतलब मैं अपनी चैटिंग तुम लोगों की चलनी है आपस में कि हाय हेलो कहाँ से, मैं आ गया, ठीक है मैं आ गई। बेटा सब आते जाते रहेंगे, उधर सिलेक्शन कोई और ले जाएगा और सब कोई ले जाएगा, कंप्लीट वे में ले जाएगा। तुम यही करते रहना बैठ के कि मैं बहुत दिन बाद आया, वेलकम कहाँ थे। अबे पढ़ ले अपना भाई, चक्कर में पड़ा है, हद है। साठ हो थोड़ा सा और कर लो। उमाशंकर थोड़ा सा थम जा बेटा, ठीक है, नहीं तो अब दिखाते हैं तुमको, एग्जाम्पल दिखाते हैं, तुम्हारी मेहरू निशा कोई और ले जाएगा, सच बता रहे हैं। ये जो हरकतें चल रही है ना तुम्हारी सबकी, ये हरकतें तुम्हारी यही बता रही हैं कि तुम्हारी मेहरू निशा कोई और ले जाने वाला है, कोई दूसरा जहांगीर आएगा, ठीक है, सेलेक्ट होके ऐसे करके आएगा मूछों पे ताव देके, फिर कहना बेवफा निकली है तू, है ना, वही गाओगे। चलो आओ मेहरू निशा पे अब बात करते हैं। लोग कहाँ यार लिए जाते हो हमें भी घुमा घुमा के। समझो पहले नूर जहां की जब हम लोग बात कर रहे हैं तो नूर जहां के जो पिता हैं वो हैं मिर्जा गियास बेग हैं, माता असमत बेगम है, पुत्री है लाडली बेगम, अली कुली खां क्या है इसका हस्बैंड है। एक दिन नजर पड़ती पड़ती है मेहरू निशा पर किसकी, वो पड़ेगी आपकी जहांगीर की, और जहांगीर उसको दिल दे बैठता है, मतलब उसको पसंद आ जाती है। अब जहांगीर क्या करता है, समझ लो एग्जाम्पल है तुम लोगों के लिए सेट हो रहा है, है ना, पढ़ लो शांत बैठ के, नहीं तो कमेंटबाजी में ही चले जाओगे सबके सब।
बता रहे हैं अपने अपनी मेहरुनिसा खो गए तुम, समझ लो। ये जो पति अली कुली खां है, इसको क्या करता है कि अपने पास और करीब रखता है और एक दिन अली कुली खां के द्वारा जब एक कहते हैं शेर को मार दिया जाता है तो इसको कहा जाता है शेर अफगन। इसको कौन सी उपाधि दे दी जाती है? वो दे दी जाती है शेर अफगन के दे दी जाती है, ठीक है, उपाधि दे दी जाएगी शेर अफगन की। अब शेर अफगन की उपाधि के बाद कहा जाता था कुछ समय बाद एक युद्ध में, ठीक है, अली कुली खां की मृत्यु हो जाती है। लेकिन कुछ चीजों के अनुसार कहा जाता था कि जो अली कुली खां है उसकी हत्या कराई है किसने? जहांगीर ने। अब जहांगीर ने जो हत्या कराई है, है ना, तो हत्या कराने के पीछे प्रमुख कारण यह बताया जाता था कि यह चाहता था कि मेहरुनिसा हमारे पास कैसे भी आए। मेहरुनिसा ब्यूटी विद ब्रेन है, ठीक है, जिसको कहते हैं ब्यूटी विद ब्रेन, वो है मेहरुनिसा। अब मेहरुनिसा ने कहा ठीक है बेटा, उसने भी कहा कि अगर तुमने इस तरीके से हरकत की है तो उसका फायदा हम भी उठाएंगे, पति तो आना नहीं है दोबारा। मेहरुनिसा से इसने क्या किया, विवाह कर लिया। मेहरुनिसा से इसने क्या किया, विवाह कर लिया। अब जहांगीर ने जब विवाह किया मेहरुनिसा से तो इसको कई उपाधियां भी दी, इसको कई उपाधियां दी, है ना। हाँ, उसकी हत्या कराई है। मेहरुनिसा को पहली उपाधि दी नूर महल। क्या कहा? नूर महल, कि अरे तुम तो महल का नूर हो, हमारा जो महल है उसका चांद हो तुम, है ना। जैसे आजकल तुम लोग भी देते रहते हो उपाधियां, जो आजकल बहुत सोना बाबू वाली चल रही है, है ना, तो वो उपाधियां जो चल रही वो यहां भी चल रही थी पहले भी, तरीका अलग था। अब हुआ क्या, पहले तो नूर महल कह दिया कि नहीं भाई आप तो हमारे महल का नूर हो, बहुत कुछ है, बहुत खुश हुई। लेकिन इस भा, इन भाई साहब को मन नहीं भरा इतनी उपाधियों से, बोले नहीं। अब क्या कह दिया, नूर जहां हो, तुम पूरी दुनिया का नूर हो भाई, कहां चक्कर में पड़ी हो, इसको बता दिया। यह भी एकदम हाइक पे कि हम तो भाई नूर जहां हैं। अब देख लो, पहले नूर महल, फिर उसके बाद क्या है, नूर जहां की उपाधि दी। नूर जहां के नाम से ही आगे क्या हुआ, ये फेमस होगी।
अब नूरजहां ने कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं। जहांगीर को केवल, जहांगीर ने खुद लिखा है कि मैंने एक प्लेट सरा, एक प्याला शराब और एक प्लेट शोरबा के बदले में पूरे राज्य को गिरवी रख दिया था। और सच, सही है, सच है ये। मैंने क्या कहा था पहले भी कि महिलाएँ शासन प्रशासन में सीधे नहीं आएँगी, लेकिन शासन प्रशासन को पर्दे के पीछे से पूर्ण रूप से नियंत्रण करेंगी। जहांगीर के शासनकाल में इन सबने मिलकर, इन सबने मिलकर क्या किया, ये जितने भी हैं इन्होंने बनाया जुनता गुट। क्या बनाया? जुनता गुट बनाया। अब यहाँ पर जब जुनता गुट इन्होंने बनाया और पूरी तरीके से कहा जाता था मेहरुनिसा ने शासन प्रशासन कैप्चर कर लिया है जहांगीर का, और इस लेवल से कहा जाता था कैप्चर किया गया कि हर शाही फरमान पर मेहरुनिसा के हस्ताक्षर जरूरी हो गए थे। अब जो लोग अभी सोच रहे थे ना जहांगीर बनने की, वो ये भी देख लो यही होगा अगर ब्यूटी विद ब्रेन मिला कोई, कि शाही फरमान पे भी हस्ताक्षर आवश्यक हो जाएँगे मेहरुनिसा के। ठीक है, तो दोनों पक्ष देख के चलना। अब जब शाही फरमान जो है जरूरी हो गए तो दरबार में विरोध शुरू हुआ, और दरबार में जो विरोध शुरू हुआ वहाँ पर एक कमी और आ गई। कमी ये आई कि इस जुनता गुट में एक और लोग आ गया, और वो कौन है? खुर्रम आ गया। कौन आ जाएगा? खुर्रम, जो शाहजहां है। खुर्रम आ गए, जुनता गुट बन गया, शासन प्रशासन पर पकड़ आ गई। अब शासन प्रशासन पर जब पकड़ आ जाती है तो वहीं पर खुर्रम के साथ एक की एंट्री यहाँ पर और होगी। एक व्यक्ति और है जिसकी एंट्री यहाँ पर करा देते हैं। अब समझो यहाँ पर पूरी कहानी। खुर्रम आ गया, खुर्रम के साथ आ जाता है शहरयार। कौन है? शहरयार। और शहरयार को यहाँ पर लिखता हूँ मैं क्योंकि यहाँ पे ज्यादा समझ में आएगा। शहरयार, शहरयार। अब देखो शासन सत्ता से बड़ा उस समय कुछ नहीं होता था, शासन सत्ता से बड़ा उस समय कुछ नहीं होता है। शहरयार जो है वो खुर्रम या शाहजहां का चचेरा भाई है, शाहजहां का चचेरा भाई है। अब इधर क्या हुआ कि लाडली बेगम का विवाह कर दिया गया शहरयार से। लाडली बेगम का विवाह किससे कर दिया गया? वो कर दिया गया शहरयार से। अब लाडली बेगम का विवाह शहरयार से हो गया तो दूसरी तरफ क्या होता है कि आसफ खां की पुत्री है। आसफ खां क्या करता है कि एक लगभग जो पुत्री है अर्जुमंद बानो बेगम, ठीक है, अब हाँ ध्यान आया, क्या है? अर्जुमंद बानो बेगम, अर्जुमंद बानो बेगम, ये कौन है? ये है आसफ खां की पुत्री है, है ना। अब समझो, हाँ इसी को मुमताज महल कहा गया। अभी तुमको हम लाएंगे, तुम्हारा आज जितना भी कोशिश हो पाएगी, प्यार का जो भूत है ना ताजमहल वाला, वो उतारेंगे कि ताजमहल प्यार यार की निशानी नहीं है, ये सब फालतू की बकवास है, ठीक है, कि उसको सिंबल ऑफ लव कह दिया गया। अब इसको पहले समझ लो। आसफ खां की पुत्री है अर्जुमंद बानो बेगम। इनका विवाह किससे हुआ? इनका विवाह हो गया खुर्रम से। अब आपस में कंफ्लिक्ट कहां से शुरू हुआ? आपस में कंफ्लिक्ट कहां से शुरू हुआ? कंफ्लिक्ट ये शुरू हुआ कि लाडली बेगम की पुत्री का विवाह शहरयार से हुआ, जो शाहजहां का चचेरा भाई है। अर्जुमंद बानो बेगम की जब हम लोग बात करते हैं तो इसका विवाह किसको हुआ? वो हुआ है खुर्रम से। अब समस्या कहां पर आई कि लाडली बेगम और उसके भाई के बीच में ही कंफ्लिक्ट शुरू होगा। लाडली बेगम चाहती कि हमारा दामाद अगला शासक बने जहांगीर के बाद, और आसफ खां क्या चाह रहे हैं कि हमारा दामाद अगला शासक बने। दोनों में यहां पर उत्पन्न हुआ समस्याएं, दोनों की समस्याएं उत्पन्न हुई, लेकिन शहरयार शासक नहीं बना, बल्कि शासक आगे बनकर क्या हो बनेगा, वो बनेगा खुर्रम। अब इन दोनों की बात करते हैं। मिर्जा गियास बेग को काहे की उपाधि दी थी जहांगीर ने? एतमादुद्दौला की। एतमादुद्दौला की उपाधि दी गई है जहांगीर के द्वारा किसको? मिर्जा गियास बेग को। दूसरा यहां पर आप समझोगे, दूसरी अगर हम लोग बात करते हैं असमत बेगम की। बेटा इतिहास से बहुत कुछ सीखने को मिलता है, टेंशन ना लो, अभी बताएंगे सबको। असमत बेगम को लेकर आता है कि भारत में इत्र का आविष्कार किसने किया था, तो वो असमत बेगम ने किया है, बहुत ध्यान रखना, किसने किया है? इत्र का आविष्कार। अब बाद में धीरे धीरे ये क्या हुआ, जुनता को टूटना शुरू हुआ और 1627 में, जिस समय कहा जाता है 1627 में, 1627 में मृत्यु होगी किसकी?
सत्ताईस में मृत्यु किसकी होगी? वो होगी आपकी जहांगीर की। तो जहांगीर की जब मृत्यु हो रही है तो जहांगीर के मृत्यु के समय खुर्रम है दक्षिण भारत में, खुर्रम है दक्षिण भारत में। और नियम जैसा कि मैंने बताया कि मृत्यु के बाद तुरंत सिंहासन खाली नहीं छोड़ा जाता था, तो जब तक ये वापस आया तो एक व्यक्ति है दबार बख्श, दबार बख्श, उसको मुगल शासक बनाया गया। और जैसे ही दबार खुर्रम वापस आता है वैसे ही क्या करेगा शाहजहां, ये वापस आते ही शासन सत्ता को संभालेगा। और दवार बख्श को मुगल इतिहास में बलि का बकरा कहा गया है। क्या कहा गया है? बलि का बकरा, क्योंकि सिंबॉलिक रूप से कुछ दिनों के लिए इसको शासन सत्ता में बैठाया गया है। बहुत क्लियर वे में आपको पता होने चाहिए, ठीक है। तो यहां से कहा जाता था इनका सिस्टम खत्म होगा। क्लियर? कोई दिक्कत हो, इसका आर्ट एंड कल्चर मैं नहीं पढ़ाऊंगा अभी, वो बाद की बात है। अब यहां तक क्लियर है तो कोई दिक्कत हो तो बताओ, कुछ सीखने को तो बहुत कुछ मिला होगा। अब आ जाते हैं आगे, चलते हैं शाहजहां पे। यहां से आपको और भी कुछ सीखने को मिलेगा, है ना, और भी कुछ सीखने को मिलेगा। शाहजहां बचपन का नाम खुर्रम है, बाकी सब जानते ही हो। क्लियर? ओके। अब शाहजहां पे आते हैं तो शाहजहां का जो विवाह हो रहा है वो किससे हो रहा है? अर्जुमंद बानो बेगम से। अर्जुमंद बानो बेगम से, और जिनको मुमताज महल कहा गया है। क्या कहा गया है? मुमताज महल। अब मुमताज महल कहने का कारण है कि उपाधि है इनकी, इनको मुमताज महल की उपाधि दी गई थी। और अर्जुमंद बानो बेगम से कहा जाता था कि शाहजहां बहुत ज्यादा बेपनाह मोहब्बत करता था, जैसा कि आज लोग, आजकल सभी लोग अपनी एक्सपेक्टेशन रहते हैं कि सामने वाले से, लेकिन इतनी ज्यादा बेपनाह मोहब्बत थी कि इसकी मृत्यु जो हो रही है, इसकी जो मृत्यु हो रही है वो हो रही है चौदहवें बच्चे को जन्म के समय, चौदहवें बच्चे के जन्म के समय, जन्म के समय क्या हुआ? इसकी मृत्यु हुई। चौदह बच्चों को जन्म दिया था इसने, लेकिन चौदह में से सात की मृत्यु हो गई, सात की मृत्यु हो गई, सात बच्चे, जिसमें से चार पुत्र हैं, ठीक है, चार पुत्र हैं और तीन पुत्रियां हैं। पुत्रों में कौन है? दारा शिकोह है, दारा शिकोह, शाह सूजा, मुराद बख्श। बेटा ये अपने ससुर से कसम खा के आया था, ठीक है, मुराद बख्श। और लास्ट में कौन है? वो आ जाएगा औरंगजेब, औरंगजेब। अब बहुत से सुना है लोग कहते हैं कि मेरे लिए जहां शाहजहां की तरह कुछ करो, है ना, तो एक बार ये वाला किस्सा भी सुना देना। ताजमहल तो का कहते हैं कि उसने तो ताजमहल बनवाया था बीबी की याद में, कुछ ना बनवाया था, है ना, एक बार ये भी बता देना। <laughs> अब यहाँ पर बात करते हैं किसकी। लड़कों तुम लोगों को सही से डिबेट करना नहीं आता है। जब जब कोई कहे कि ताजमहल बनवाया था तुम मेरे लिए क्या करोगे, तो ये वाला किस्सा बता देना एक बार, दोबारा कोई नहीं कहेगा। अब आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट <laughs> बात करते हैं तो दारा शिकोह, शाह शुजा, मुराद बख्श, औरंगजेब, इन तीनों के बात करते हैं। तीन बेटियां हैं, जहां आरा, रोशन आरा, गौहन आरा, तीन है। मैं बता रहा हूं सब एक एक, टेंशन ना लो, मैं यहां बताने के लिए हूं, तुम लोग कमेंट ना करो, पढ़ो केवल। जहां आरा, रोशन आरा और गौहन आरा, गौहन आरा, ये तीन हैं। अब यहां पर बात आती है कि जो जहां शाहजहां है, शाहजहां के शासनकाल में कट्टरता बहुत देखने को मिलेगी। बहुत से बार क्वेश्चन आया है शाहजहां को लेकर कि जो शाहजहां का शासनकाल है वहां पर भरपूर मात्रा में कट्टरता देखने को मिली है। पहले नहीं यार, मरने मारने की बात ना किया करो, तुम लोग समझते नहीं हो बात को, ठीक है, तुम लोगों के थोड़ा सा दिक्कत है। अब मैं समझाना नहीं चाह रहा हूँ, यूट्यूब पे हूँ, समझो पहले मेरी बात को, मैं जो कहना चाह रहा हूँ। बात यहाँ पर ये आती है कि शासन प्रशासन की जब हम शाहजहां की बात करते हैं तो बहुत ज्यादा कट्टरता देखने को मिली। और कहा जाता था इसकी जो बड़ी पुत्री है जहां आरा, जहां आरा इसकी बड़ी पुत्री है, ठीक है, इसकी जो बड़ी पुत्री है बाद में आ, इसके प्रभाव में आकर, जहां आरा के प्रभाव में आकर शाहजहां थोड़ा सा मतलब कह सकते हो कि नरम लहजे में आता है, उदार शासक में आता है, लेकिन बहुत कट्टर शासक अपने समय में रहा। जिस समय इसने दो तीन इसके अभी मैं बताऊंगा चीजों को एक एक करके। सबसे पहला इसने क्या किया कि शासन सत्ता में आते ही, शासन सत्ता में आते ही इसने क्या किया कि सबसे पहला जो इलाही संबत अकबर ने चलाया था, ठीक है, इलाही संबत चलाया था। अरे यार तुम लोग ऐसे कमेंट करते हो कि मुझे कुछ बोलना पड़ता है। दूसरा तीसरा बहुत विवाह हुए हैं भाई, कितने विवाह मैं बताऊंगा, मेन वाली बता दी है ना, मेन वाली बता दी है जो है जहां से आते हैं। अब एक की शादी नहीं हुई, एक की हुई थी, तुमको करनी है क्या भाई बताओ? हैं, एक की नहीं हुई है, मुगल साम्राज्य के वारिस बनना चाह रहे हो, फिर कल को कहोगे कि ताजमहल तो हमारे ससुर का था। गजब हो भाई, एकराट की उपाधि क्या धारण कर लिए हो अमित शर्मा, एक ठीक है। फिर उसके बाद हम किसकी उपाधि धारण करेंगे पता है किसकी? नंदवंश वाली। अब आते हैं नेक्स्ट, पढ़ लो पहले थोड़ा सा, मैं कुछ ज्ञान की चीजें बता रहा हूं उसको समझ लो। अब देखो हुआ क्या कि सबसे पहले इसने क्या किया कि अहमदनगर को विजित किया 1633 में। कई बार क्वेश्चन आता है कि 1633 में अहमदनगर को विजित किया। अहमदनगर को विजित करने वाला शासक कौन सा है? वो यही है। तीसरा अगर हम लोग यहां पर बात करेंगे तो इसने पहले तो हिजरी संवत को प्रारंभ किया फिर से, जो मोहम्मद साहब के समय 622 में जब मोहम्मद साहब कल मक्का से मदीना जाते हैं तो उसको हिजरत कहा गया, और हिजरत कहने के बाद हिजरी संवत 622 में शुरू हुआ है। अब 622 में जब हिजरी संवत शुरू हो रहा है तो अकबर ने क्या किया था? इलाही संवत। इसने क्या किया, इलाही संवत जो था, ठीक है, इसको हटा दिया, इसको खत्म किया और इसके स्थान पर हिजरी संवत फिर से प्रारंभ किया गया। कई बार आता है। दूसरा बात यहां पर आती है कि अकबर ने क्या किया था, हाँ हाँ अहमद, ये अहमदनगर वो है, इस समय इसका शासक हुसैन शाह है, ठीक है, जिस समय आक्रमण करेगा तो कई बार अहमदनगर है। अब यहां पर नेक्स्ट समझना, नेक्स्ट आओ कि पहले बात तो इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत प्रारंभ किया है ना। अब हिजरी संवत जब प्रारंभ करेगा, दूसरा इसने क्या किया कि जो अकबर ने सिजदा और पैबोस प्रथा समाप्त की थी उसको भी समाप्त किया और चहार तस्लीम को किया। चहार तस्लीम का मतलब होता है कि सामान्य अभिवादन, जैसे होता है ना कि आप जाओ सर नमस्ते, बस ये वाला सामान्य अभिवादन जो है, चहार तस्लीम की प्रथा को इसने शुरू किया। तीसरा यहां पर आता है कि इसी के समय में इसने क्या किया कि हिंदुओं को मुस्लिम बनाने के लिए एक पृथक विभाग की स्थापना की। क्वेश्चन पूछा गया है, कौन ऐसा शासक था जिसने हिंदू को मुस्लिम बनाने के लिए एक पृथक विभाग की स्थापना की और तलवार की दम पे बहुत बड़ी संख्या में इसने कहा जाता था धर्म परिवर्तन कराया है। अब धर्म परिवर्तन कराने के बाद एक नियम और बनाया कि कोई भी हिंदू मुस्लिम दास नहीं रख सकता है। मुस्लिम हिंदू दास रख सकते हैं, लेकिन कोई भी हिंदू क्या है, मुस्लिम दास नहीं रख सकता है। मुस्लिम कन्याओं का जो विवाह है वो हिंदुओं से नहीं कर हो सकता है। नियम बना दिया कि कोई भी हिंदू कन्या मुस्लिम से विवाह कर सकती है, लेकिन कोई भी मुस्लिम हिंदू से विवाह नहीं कर सकती है। नियम बनाए गए हैं। अब इसी कारण कहा जाता था कि ये बहुत ज्यादा कट्टर एक शासक देखने को, कट्टरता देखने को मिलेगी, मैंने पहले ही कहा था। दूसरा क्या हुआ, लगभग पचास हजार मुद्रा मक्का भेजता था। ये बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन, यूपी पीसीएस ने पूछा है, लोग पढ़ाते नहीं है। पचास हजार मुद्रा जो है ये हमेशा कहाँ भेजता था, मक्का भेजता था, ठीक है, हर वर्ष भेजता था, पचास हजार मुद्राओं का दान करता था। और साथ ही साथ एक क्वेश्चन एक पीसीएस में पूछा गया था प्रीलिम्स में, बहुत डीप जाकर, ठीक है। ऐसा औरंगजेब बहुत बढ़िया अपना भाई था, ठीक है, उसको पढ़ाऊंगा मैं अच्छे से। औरंगजेब बहुत अच्छा था वाकई, मैं उसको पसंद करता हूँ एज ए शासक। बदनाम तो वाकई उसको किया गया है, जबकि वो ऐसा था नहीं। दूसरा था कि जो पैगंबर थे मोहम्मद साहब, उनकी मजार के लिए एक मशाल भेंट की थी। क्वेश्चन बहुत आता है, कौन सा ऐसा शासक था जिसने पैगंबर मोहम्मद साहब की मजार के लिए मशाल भेंट की है, तो वो कौन है, शाहजहां है। मक्का हर वर्ष पचास हजार मुद्राएं भेजने का भेजेगा। इसने तीर्थ यात्रा कर पुनः लागू किया, तीर्थ यात्रा कर जो अकबर ने हटाया उसे फिर लागू किया। लेकिन बनारस के संत हैं एक कविंद्राचार्य, बनारस के संत हैं कविंद्राचार्य। कविंद्राचार्य के कहने पर इसने फिर तीर्थ यात्रा कर को फिर से हटा दिया। पहले लगाया, लेकिन कविंद्राचार्य जी के कहने पर इसने क्या किया, फिर से हटा दिया। हाँ, अगर इसके अगर आप बात करोगे तो आप शासक के तौर पर शाहजहां नहीं उतना सही है जितना औरंगजेब है। औरंगजेब ने वही किया जो आजकल के नेता करते हैं। अपनी शासन सत्ता बचाने के लिए क्या होता था, जैसे ही सेना क्या हुई थोड़ी डाउन हुई, वैसे ही पता क्या कहता था, चलो चलो ये वाली दीवार गिराओ मंदिर की और पड़ोस में मस्जिद बना दो। लो भाई साहब, बनारस के मंदिर में बना दी मस्जिद, गर्भगृह नहीं गिराया था। और सबसे ज्यादा औरंगजेब दान भी देता है।
सबसे ज्यादा औरंगजेब दान भी देता है मंदिरों को। उसने जितने भी कट्टर नियम बनाए वो मुस्लिमों के लिए बनाए। उसने कहा बेटा ऐसा है, शरीयत के अनुसार चलो, जो नियम कानून है धर्म के वही करना है तुमको। अधिकारी तैनात कर दिए थे। और अधिकारी तैनात करने की अगर हम लोग बात करें तो वो अधिकारी नजर रखते थे कि तुम धर्म के अनुसार आचरण कर रहे हो नहीं कर रहे हो, नहीं कर रहे हो कसे जाओगे फिर। यही कार्य कर रहा है। तो वो ज्यादा अच्छा शासक है। वो शासक की दृष्टि से पढ़ो ना उसको, धर्म का चश्मा उतार के अगर पढ़ोगे तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बहुत कुछ जो उन्होंने गलतियां की जिसकी वजह से उनका पतन हुआ, वो गलतियां ही तो हम इतिहास से सीखते हैं। और महानता कुछ थोड़ी है, महानता तो देख ही लिया जहांगीर की कितनी थी, शाहजहां की उससे ज्यादा है, कितना प्यार कर रहा है। तो इसके बाद ये मत कहना कि शाहजहां के जैसा हमको चाहिए कोई, ठीक है। और तुम लोग भी पता चला अर्जुमंद बानो बेगम ढूंढो। तो खैर आज का टॉपिक यहीं पर रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। तब तक के लिए कोई दिक्कत अगर हो तो पूछ लो, अभी अभी तो मैं यहीं पर हूँ, जल्दी से पूछो, कुछ पूछना हो पूछो, पूछो अगर कुछ पूछना हो, कुछ भी दिक्कत हो। और एक बार फिर से अभी सब लोग हो, ठीक है, मैं कुछ बता दे रहा हूँ, इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ कि आप लोगों के लिए UPPCS PRELIMS के लिए दिशा बैच लाया गया है। और इस दिशा बैच की जो खास बात है वो क्या है, प्रीलिम्स को टारगेट करके है। अगर आप ये बैच लेते हो तो उसमें प्री की कंप्लीट बैच है, पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, लाइव क्लासेस मिलेंगी। साथ में इसके साथ आपको फायदा क्या होने वाला है, जितने भी लोग हैं, है ना, वो टेस्ट सीरीज उनको सबको फ्री मिलेगी और साथ में उनका सॉल्यूशन भी। दूसरा फ्री मिलेगा जो करंट अफेयर्स का पेड कोर्स है वो भी आपको इसके साथ ऐड करके फ्री कर दिया जाएगा। तीसरा सी सेट के पेड कोर्स भी आपको क्या होगा, इसमें फ्री कर दिया जाएगा इसी के साथ। तो कंप्लीट एक आपके लिए पैकेज यहाँ पर मिलता है। बेटा अगर शिवाजी और औरंगजेब का दोस्त होता ना, तो इस पर भी मैं बताऊंगा कि एक शासक जब अपना विस्तार करता है तो सामने वाला शासक कोई भी हो वो उसका दोस्त नहीं दुश्मन ही होता है। और शिवाजी ने भी वैसे ही औरंगजेब को ट्रीट किया था, नाको चने चबाए हैं, तो उसको लेकर परेशान ना हो, उन पर भी हम लोग आएंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए okay, thank you, good bye.